2024 की पहली शिवरात्रि कल यानी 9 जनवरी को मनाई जाएगी। शिवरात्रि के शुभ अवसर पर जाने एक ऐसे मंदिर के बारे में जहां भगवान शिव माता parvati के गोद में सर रखकर आराम करते हुए नजर आते हैं। साथ ही सुने इसके पीछे की अनसुनी कहानी। आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले में सुरुतापल्ली नाम का एक छोटा सा गांव है जहां भगवान शिव और माता parvati का प्रसिद्ध श्री पल्ली कोंदेश्वर मंदिर स्थित है। इस मंदिर की खासियत ये है कि जहां भगवान शिव अपने अन्य मंदिरों में शिवलिंग के रूप में विराजमान हैं, वहीं इस मंदिर में वो माता parvati की गोद में अपना सर रखकर आराम करते हुए नजर आते हैं। इसलिए इस मंदिर में उन्हें भोग शयन शिव कहा जाता है और माता parvati यहाँ सर्वमंगलांबिका के रूप में विराजती हैं। कथाओं के अनुसार समुद्र मंथन से निकले हलाहल को पीने के बाद भगवान शिव जब माता parvati के साथ कैलाश लौट रहे थे, तब चलते चलते वो आंध्र प्रदेश आ पहुंचे, जहां उन्हें थकान और अस्वस्थ महसूस होने लगा, जिस कारण भगवान शिव माता parvati की गोद में सिर रखकर उसी जगह आराम करने के लिए लेट गए। जिस जगह पर भगवान शिव ने विश्राम किया, वहीं पल्लीकोंदेश्वर मंदिर का निर्माण किया गया। तभी से इस स्थान को श्रुतापल्ली कहा जाता है। श्रुत का अर्थ है थकान और पल्ली का अर्थ है विश्राम करना।